दोस्तों किसी भी मोबाइल को कैसे अपडेट कर सकते हैं इस वीडियो के अंदर मैं आपको दिखाने वाला हूं। यहां पर आप देख सकते हैं तीन अलग अलग कंपनी के मैंने फ़ोन ले लिया है और तीनों फ़ोन को दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं अपडेट करके आपको दिखाऊंगा। अगर आप अपने मोबाइल को समय समय पर अपडेट नहीं करेंगे तो आपके मोबाइल के अंदर दोस्तों बग्स आने शुरू हो जाएंगे। यहाँ तक कि आपका मोबाइल बहुत ही जल्दी हैंग करने लग जाएगा और आपके मोबाइल के अंदर सिक्योरिटी इशू हो जाएगा, जिससे आपका जो है प्राइवेट डाटा हैक होने का भी खतरा बना रहता है या फिर जो प्राइवेट फोटोज़ वीडियोज़ है वो भी लीक होने का खतरा बना रहता है। इसीलिए अगर आप अपने मोबाइल को पूरी तरह से सिक्योर रखना चाहते हैं और एकदम फास्ट स्मूथ रखना चाहते हैं तो उसके लिए मोबाइल को अपडेट करना बहुत ही ज़रूरी है। तो कैसे आप अपने मोबाइल को अपडेट करेंगे, चलिए मैं आपको एक एक करके तीनों फ़ोन के अंदर दिखा देता हूं। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर कर देना। तो आइए दोस्तों मैं आपको बताता हूं कैसे आप अपने मोबाइल को अपडेट कर सकते हैं। Mobile Update करने के बाद दोस्तों आपका जो फ़ोन है ये पूरी तरह से नया बन जाता है और हैंग भी नहीं करेगा। अगर पहले हैंग कर रहा था तो अपडेट के बाद दोस्तों हैंग करना भी बंद कर देगा, ठीक है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले मैं इस वाले फ़ोन के अंदर आपको बता देता हूं कि मोबाइल को अपडेट कैसे करना है। ये दोस्तों वीवो यानी कि आईकू का फ़ोन है, वीवो का सब ब्रांड है। तो इसे कैसे अपडेट करना है वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। इसमें जो प्रोसेस रहेगा ये सेम प्रोसेस दोस्तों आपके मोस्टली फ़ोन के अंदर मिल जाता है, सेम, ठीक है, ज़्यादा फर्क नहीं होता। तो इसमें अपडेट करने के लिए आपको सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है नीचे चले आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है सिस्टम अपडेट। आप देख सकते हैं कई कई मोबाइल में अलग नेम से होता है जो बाकी फ़ोन के अंदर मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। बस आप वीडियो को पूरा देखना। अगर आपके मोबाइल में इस प्रकार से अपडेट करने का फीचर नहीं है तो आप वीडियो को पूरा देखोगे तो आपको समझ में आएगा, क्योंकि बाकी दोनों फ़ोन रखे हुए हैं उसका भी अपडेट करने का प्रोसेस मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो अब इस फ़ोन के अंदर आप देखोगे तो यहाँ पर अपडेट आया हुआ है, यहाँ पर वन दिखा रहा है, ठीक है। तो इसके ऊपर हमें क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे मोबाइल के अंदर 203 MB का जो है अपडेट आया हुआ है। अब ये जो अपडेट का साइज़ है ये डिपेंड करता है कम ज़्यादा आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर, ठीक है। अगर काफ़ी टाइम से आपने अपडेट नहीं किया है तो साइज़ बहुत ही ज़्यादा भी हो सकता है। अब क्या क्या अपडेट आया है वो सब यहाँ पर पूरा का पूरा डिस्क्रिप्शन है, तो चाहिए तो आप इसे अच्छे से रीड आउट कर सकते हैं अपडेट करने से पहले। अब इसे अपडेट करने के लिए दोस्तों हमें क्या करना होगा, यहाँ पर दिया है डाउनलोड एंड इंस्टॉल, तो इसी के ऊपर सिंपली हमें क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये कुछ जो है इनेबल करने के लिए बोलेगा, तो इसे आपको यहाँ से इनेबल कर देना है। उसके बाद यहाँ पर जो डाउनलोडिंग है ये शुरू हो जाएगा, यानी ये जो अपडेट है ये डाउनलोड होना आपके मोबाइल के अंदर शुरू हो जाएगा। अगर यहाँ पर ज़्यादा साइज़ का ये रहेगा तो इसमें दोस्तों थोड़ा सा समय भी लग सकता है। तो जब भी आप अपने मोबाइल को अपडेट करें तो ट्राई करें दोस्तों वाईफाई से कनेक्ट कर ले। अगर आपके घर में वाईफाई नहीं है तो दोस्त या फिर किसी के घर में वाईफाई है तो दो चार दस मिनट के लिए वहाँ पर आप जाकर अपने मोबाइल को अपडेट कर सकते हैं, क्योंकि इंटरनेट डाटा से अपडेट करेंगे तो ऐसे में दोस्तों आपका पूरा डाटा खत्म होने का चांसेस बना रहता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये 80 परसेंट से ऊपर हो चुका है। थोड़ा सा कुछ सेकेंड वेट करते हैं उसके बाद यहाँ पर आप देख लीजिए ये 95, 96, 7, उसके बाद ओके, तो ये फाइनली हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों लिखा हुआ आ रहा है इंस्टॉलिंग। अब ये जो अपडेट है ये हमारे मोबाइल के अंदर डाउनलोड हो गया। डाउनलोड होने के बाद अब ये हमारे मोबाइल के अंदर इंस्टॉल हो रहा है। जैसे हम कोई ऐप डाउनलोड करते हैं तो डाउनलोड होने के बाद इंस्टॉल होना शुरू होता है ना, बिल्कुल वैसे ही। अब ये जो इंस्टॉलिंग का प्रोसेस है ये थोड़ा सा लंबा हो सकता है, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा जो है वेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं ये लगभग 94% तक हो गया है। अब इसमें थोड़ा सा दोस्तों समय भी लगता है, तो आपको यहाँ पर वेट करना पड़ेगा। ये नहीं कि दोस्तों यहाँ पर आप बैक वैक कर दे, आपको थोड़ा सा जो है सब्र रखना पड़ेगा, क्योंकि मोबाइल अपडेट होने में 5 से 10 मिनट का समय जाता है। तो ये 97% तक हो गया है, ये जैसे ही 100% होगा अब दोस्तों आपको यहाँ पर रीस्टार्ट करने के लिए बोलेगा, तो आपको सिंपली क्या करना है, रीस्टार्ट नाउ के ऊपर जो है क्लिक कर देना है। तुरंत आपका जो मोबाइल है ये रीस्टार्ट होगा और रीस्टार्ट होने के बाद दोस्तों आपका मोबाइल पूरी तरह से अपडेट हो जाएगा, ठीक है। अब ये रीस्टार्ट होने में भी समय लगाएगा, क्योंकि दोस्तों हमने अपने मोबाइल को अपडेट किया है, तो आपको घबराना नहीं है कि हमारा मोबाइल रीस्टार्ट होने में इतना समय क्यों लगा रहा है, इसमें समय लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसे आराम से रीस्टार्ट होने देते हैं, उसके बाद आगे का प्रोसेस दिखाता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों मोबाइल जो है रीस्टार्ट हो गया है। अब जो आपका पासवर्ड है उसे यहाँ पर एंटर करके अपने मोबाइल को अनलॉक कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर आप देख लीजिए, ठीक है। अनलॉक करने के बाद इस तरह से आपका जो फ़ोन है ये देखने को मिलेगा। अब दोस्तों वापस से आपको क्या करना है, अपने मोबाइल के सेटिंग के अंदर चले जाना है। आप सेटिंग में आएंगे तो यहाँ पर एकदम नीचे चले आना है, सिस्टम अपडेट का जहाँ पर सेटिंग दिया हुआ था उसे आपको ओपन कर लेना है। अब इसे यहाँ पर ओपन करोगे तो यहाँ पर दिखा रहा है the system is already the latest version, यानी कि हमारा मोबाइल अपडेट हो गया है और लेटेस्ट वर्जन में है, ठीक है। अगर आपके मोबाइल में इस प्रकार से लिखा हुआ आ रहा है तो ऐसे में आपका मोबाइल जो है अप टू डेट है, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, समझ गए। तो यहाँ पर आपने देख लिया इस वाले मोबाइल को कैसे अपडेट करना है। अब चलिए दोस्तों मैं बाकी के फ़ोन का भी जो है आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये दूसरा फ़ोन मैंने ले लिया है और ये एक सैमसंग का मोबाइल है। तो अगर आप एक सैमसंग यूज़र हैं तो आप अपने मोबाइल को इस वीडियो को देखकर अपडेट कर सकते हैं, ठीक है। तो मोबाइल को अपडेट करने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले सेटिंग्स के अंदर आना है। किसी भी कंपनी का मोबाइल हो, अपडेट करने के लिए आपको सेटिंग को ही ओपन करना पड़ेगा, ठीक है। सेटिंग के अंदर आप आएंगे तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। इसमें दोस्तों दिया है software update, इसमें सिस्टम अपडेट था, इसमें software update, ठीक है। थोड़ा सा अलग अलग नेम हो सकता है, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बोला था। तो आपको इसी के ऊपर क्लिक करना है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो सबसे ऊपर देखने को मिलेगा डाउनलोड एंड इंस्टॉल, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये सबसे पहले चेक करेगा कि आपके मोबाइल का अपडेट आया है या फिर नहीं आया है। तो हमारा मोबाइल देख सकते हैं अप टू डेट है, यानी कि लेटेस्ट वर्जन में है। हमारे मोबाइल के अंदर कोई भी अपडेट नहीं आया है। अगर आपके मोबाइल के अंदर अपडेट आया रहेगा तो यहीं पर आपको देखने को मिलेगा और नीचे डाउनलोड एंड इंस्टॉल का बटन देखने को मिलेगा, जैसा कि इस वाले फ़ोन के अंदर मैंने आपको दिखा दिया, ठीक है। फिर उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका मोबाइल जो है अपडेट हो जाएगा।
तो इस तरह से आप सैमसंग के मोबाइल फ़ोन को भी जो है अपडेट कर सकते हैं। अब दोस्तों ये मैंने जो है तीसरा फ़ोन ले लिया है और ये पोको का फ़ोन है। अगर आपके पास M I, Redmi, Xiaomi, Poco ऐसा फ़ोन है तो इस वीडियो को देखकर यानी कि इस वाले फ़ोन का जो है प्रोसेस देखकर अपने मोबाइल को अपडेट कर पाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले सेटिंग को ओपन कर लेना है। मोबाइल को अपडेट करने के लिए आपको सिंपली जाना होगा अबाउट फ़ोन के अंदर। इसका जो प्रोसेस है ये सभी फ़ोन से अलग होता है, ठीक है। आप यहाँ पर आ जाएंगे अपडेट के अंदर, तो यहाँ पर आपको एम आई you I version देखने को मिलेगा, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे, ये चेक करेगा और यहाँ पर देख लीजिए नो अपडेट दिखा रहा है, ठीक है। चेक फॉर अपडेट के ऊपर हम क्लिक करेंगे, नो अपडेट अवेलेबल, यानी कि हमारा मोबाइल जो है अप टू डेट है, यहाँ पर कोई भी अपडेट आया नहीं है। अगर कोई अपडेट आया रहेगा तो यहीं पर आपको देखने को मिलेगा, उस पर क्लिक करके आप अपने मोबाइल को अपडेट कर सकते हैं, समझ गए। तो इस तरह से दोस्तों अलग-अलग कंपनी के जो फ़ोन है उसे आप अपडेट कर सकते हैं। मैंने आपको पूरा जो है दिखा दिया। तो अगर आपको दोस्तों यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।